हेलो दोस्तों, आज कुछ जो वैकेंसीज आई हुई हैं उनके ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। अ, मैं एक सीरीज़ स्टार्ट कर रहा हूँ जिसमें लगभग दो तीन दिन में एक हैशटैग करके वन टू थ्री करके वीडियोस आएंगी। उस उसमें मैं जो जॉब्स निकली हुई हैं उनके बारे में आपको बताऊंगा और उसमें क्या करना है, कैसे करना है, वो चीज़ें मैं आपको समझाऊंगा। और आज थोड़ा सा समय की बात भी हम करेंगे कि मतलब समय को वेस्ट हम ना करें, कैसे ना करें, समय का पूरा उपयोग कैसे करें। और अपने ये जो हम एंड्रॉयड फ़ोन होता है ना, सेल फ़ोन, मोबाइल फ़ोन, इसका भी हमें पूरा उपयोग कैसे करना है, क्योंकि वेस्ट बहुत टाइम यही करता है, हम इसमें बहुत सारा टाइम वेस्ट कर देते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जॉब्स के बारे में कुछ बात कर लेते हैं। नंबर वन पे देखो, अभी मैं जो आपको जॉब जॉब्स बता रहा हूँ उसमें थोड़ी बहुत हाई लेवल की भी है और मोस्टली हाई लेवल का मैंने उसमें से अलग कर दिया है, क्योंकि इसमें जो ज़्यादातर बच्चे हैं वो प्लस टू के हैं या तो फिर टेंथ पास हैं और ज़्यादातर जो है वो इंजीनियरिंग बीटेक लेवल के नहीं हैं दोस्त। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो फर्स्ट नंबर पे जो वैकेंसी की मैं बात करने जा रहा हूँ वो है UP police, A S I, S I और accounts, A S I accounts clerk. तो इसमें आपको क्या करना है, देखो इसमें जो लास्ट डेट है वो ग्यारह फरवरी है फॉर्म फिल करने की, तो अभी टाइम है आपके पास, आप उसको जल्दी से फिल कीजिए। और इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, बीए मांगा हुआ है टोटल पोस्ट में। और बीए अगर आपको एसआई बनना है सिर्फ सर्विस इंस्पेक्टर, तो आपको बीए पास होना चाहिए और आपको टाइपिंग आनी चाहिए हिंदी, इंग्लिश और स्टेनो भी आना चाहिए आपको। और आपको ओ लेवल का एग्ज़ाम, कंप्यूटर में एक ओ लेवल का एग्ज़ाम होता है वो पास होना चाहिए। तो सबसे पहले देखो टाइपिंग हिंदी में कितनी चाहिए आपको, ट्वेंटी फाइव वर्ड पर चाहिए और इंग्लिश में थर्टी वर्ड चाहिए पर मिनट और स्टेनो में एट वर्ड पर मिनट चाहिए आपको। ओ लेवल का कंप्यूटर एग्ज़ाम आपने पास किया होना चाहिए। ये तो था सिर्फ एसआई के लिए। अब एएसआई क्लर्क के लिए जो है उसमें भी सेम है, आपको ग्रेजुएशन का होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम से। टाइपिंग आपको इंग्लिश में ट्वेंटी फाइव वर्ड पर मिनट और हिंदी में थर्टी पर नहीं सॉरी इंग्लिश में जो है वो थर्टी वर्ड पर मिनट है और हिंदी में ट्वेंटी फाइव पर वर्ड मिनट है। और ओ लेवल का आपको एग्ज़ाम पास होना चाहिए, इसमें स्टेनो की ज़रूरत नहीं है। अब ए एस I account, इसमें जो तीसरा पद है वो ए एस I account का है, उसमें आपको बैचलर डिग्री जैसे ऊपर की दो दो जो जिस पोस्टों में थी, उसके बाद बैचलर डिग्री आपको कॉमर्स में करनी है। स्पेशल इसमें यह है कि अगर आपको अकाउंट एस I account बनना बनना है तो बैचलर डिग्री आपको कॉमर्स में करना होगा और हिंदी में आपको टाइपिंग आनी चाहिए ट्वेंटी फाइव वर्ड पर मिनट और ओ लेवल का आपको एग्ज़ाम पास होना चाहिए। तो कंप्लीट हो चुका है यूपी पुलिस के लिए। अब बात कर लेते हैं कुछ रेलवे की। रेलवे में सॉफ्टवेयर इंजीनियर जो एक सी आर आई एस होता है, क्रिस, जो आप टिकट बुकिंग करने के लिए खोलते हैं तो CRIS लिखा होता है, वो railway का एक सॉफ्टवेयर जो मैनेजमेंट करता है वो डिपार्टमेंट है। तो उस डिपार्टमेंट में सॉफ्टवेयर इंजीनियर की पोस्ट आई हुई है। तो सॉफ्टवेयर इंजीनियर के लिए आपको सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का कोर्स आपका पूरा होना चाहिए। मैं लिंक में अपने मतलब इसके डिस्क्रिप्शन में वीडियो के लिंक दूंगा, आप वहां जाके इसके बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन गेट कर सकते हैं और समझ सकते हैं। क्योंकि देखो इसके बारे में मैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं वो मोस्टली बहुत हाई लेवल का एग्ज़ाम इसमें मांगा जाता है। तो हाँ, मैंने जैसे कि पहले बताया कि प्लस टू के लेवल के हैं हम लोग, तो उसी की बात ज़्यादातर करेंगे। उसके बाद देखो NDA के पास आ जाते हैं, नेशनल डिफेंस अकेडमी upsc के द्वारा कुछ पोस्ट निकली हुई हैं, बहुत अच्छी हैं। देखो इसमें आर्मी में जाना है आपको तो सिर्फ प्लस टू होना चाहिए आपके पास और कुछ नहीं। अगर आपको इसी में नेवी में जाना है तो आपको फिजिक्स और मैथ में पास होना चाहिए प्लस टू में, और एयरफोर्स में भी यही सेम है। तो इसमें बहुत अच्छा मौका है जो लोग आर्मी में जाना चाहते हैं NDA में। और तीसरी जो सबसे बड़ी जो अभी आई हुई है उस वो फॉर्म अभी ऑनलाइन हुआ नहीं है, बीस तारीख से हो जाएगा ordinance factory में। Ordinance factory में क्या है, आपको प्लस टू होना चाहिए, प्लस टू नहीं होना चाहिए, सिर्फ टेंथ पास होना चाहिए। और अगर आपने आईटीआई किया है तो भी आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। Ordinance factory में कम लगभग छः हज़ार के आसपास पोस्ट हैं। तो बीस तारीख को ये ऑनलाइन फॉर्म हो जाएगा, आप फिल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी कुछ लेटेस्ट जो जॉब्स थी। अब बात करते हैं समय का उपयोग कैसे करना है आपको। एक क्वेश्चन आया था कि हम सेल फ़ोन में अपना टाइम बहुत ही बेकार, बहुत ही स्पेंड कर देते हैं और कुछ मज़ा नहीं आता है। तो देखो मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि जो सेल फ़ोन होता है आज के टाइम में, मैं आपको प्रेफर करूँगा कि आप सभी के पास एक एंड्रॉयड फ़ोन होना चाहिए। लेकिन उस एंड्रॉयड फ़ोन को आप मतलब घाटे में मत रहिए। अगर आप एंड्रॉयड फ़ोन को चलाते हैं, आप उसको अपना समय देते हैं, और आज के टाइम में समय बराबर पैसा। तो अगर आप एंड्रॉयड फ़ोन को समय दे रहे हैं तो आप मान लीजिए आप एंड्रॉयड फ़ोन में खर्च कर रहे हैं। लेकिन ये जो टेक्नोलॉजी है, ये फ़ोन है, ये बना किस लिए? हमारी सुविधा के लिए बना है। तो अगर आप इसको समय देते हैं तो आप इससे कुछ लीजिए। बात अगर नहीं समझ आई तो मैं बताता हूँ कि अगर आप एंड्रॉयड फ़ोन चलाते हैं तो आप उससे कुछ लीजिए। अगर आप उसको समय दे रहे हैं तो आप उससे कुछ लीजिए। वो कैसे? जैसे कि आप अगर यूज़ कर रहे हैं यूट्यूब, तो यूट्यूब में मान लिया आपने एक वीडियो देखी, कॉमेडी देखा, मूवी देखी, लेकिन ऐसा नहीं है कि हर टाइम फिजूल की चीज़ों को ही आपने सर्च किया। आपने सर्च करना है एजुकेशन से रिलेटेड चीज़ों को, current affair, mathematics, English, Hindi, reasoning, जो एजुकेशन पर्पस हो आप उसको सर्च कीजिए, उसको देखिए।
गूगल चला रहे हो उस पर सर्च कर लिया कि जॉब्स कौन सी आई हैं, क्या करने के लिए क्या चाहिए, मतलब एजुकेशन से रिलेटेड आप उसमें ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करेंगे तो आपका फ़ायदा बहुत अच्छा होगा और आप जो नेगेटिवनेस आपके एंड्रॉयड में आपका टाइम जो खर्च होता है वो पॉजिटिव में बदल जाएगा और आपकी आदत एक बन जाएगी कि आप उसमें एक अच्छी चीज़ों को ढूँढने का प्रयास करते रहेंगे, जिससे आपकी नॉलेज भी बढ़ेगी। दूसरी चीज़ कि आपने अपने दिमाग में यही रखना है कि मैं अगर फ़ोन ज़्यादा चला रहा हूँ तो मुझे फ़ोन से ज़्यादा कुछ लेना है। जैसे मैंने अभी बताया कि आपको लेना है, उससे एजुकेशन लेना है, प्राप्त करना है, ऑनलाइन वीडियोस देखनी है, एजुकेशन वीडियोस देखनी है, स्टडी I Q, online गुरुजी, सब उसमें देखते रहो, आदत पड़ जाएगी और आप देखते रहोगे। तो फ़ोन में ज़्यादा टाइम व्यर्थ करने का सिर्फ यही एक आइडिया है, आप इसको ट्राई कीजिए, ज़रूर सफलता मिलेगी। और दूसरा देखो, स्टडी जब हम स्टार्ट करते हैं, लास्ट वीडियो में मैंने बताया, स्टडी हम स्टार्ट करते हैं बहुत जोश में, लेकिन वो क्या होता है, बूम करते करते बिल्कुल हमारा जो कॉन्फिडेंस होता है वो लो हो जाता है। तो करना क्या है, देखो हम जब मैथ पढ़ते हैं, गूगल की सहायता लेते हैं, यूट्यूब की सहायता लेते हैं, तो मैथ का जैसे हमने एक चैप्टर उठाया टाइम एंड वर्क, तो हम उसी के पीछे पड़ जाते हैं। ऐसा आप लोगों को नहीं करना है। टाइम एंड वर्क आपने अच्छा है सर्च किया गूगल पे, यूट्यूब पे देखा, अच्छी बात है, और दो चार क्वेश्चन निकालें, तीस, उसके बाद आपको नहीं आ रहा है, क्वेश्चन नहीं निकल रहा है, मतलब बर्डन हो रहा है, भार पड़ रहा है आपके दिमाग में। तो आपको करना क्या है कि आपने थोड़ा सा मैथ निकाला, दो चार क्वेश्चन निकाले, अच्छी बात है, उसको जहन में रखना है, याद रखना है, उसको आपको क्लोज़अप कर देना है। फिर आपको ये नहीं है कि आप उसी के पीछे पड़ जाएं पूरा दिन, उसी टाइम एंड वर्क में निकालें, नहीं, उसको कंप्लीट किया, नोटबुक बंद करी, दूसरी नोटबुक निकाली, जैसे कि करंट अफेयर हो गया, जीके हो गया, रीजनिंग हो गया, तो उसका चैप्टर करना है। यानी कि थोड़ा-थोड़ा चैप्टर आपको सब चीज़ों का करना है। इससे क्या होगा कि आपका जो सिलेबस है वो एक तयबद्ध तरीके से, मतलब कि थोड़ा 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 सारा चीज़ आपका जो है वो टाइम टू टाइम होता रहेगा। अगर आप एक ही चीज़ को लेके बैठ जाएंगे ना, मैथ को ही लेके बैठ गए और वो आ भी नहीं रहा है, तो आप पढ़ोगे ही नहीं। मैथ तो बंद, दूसरा सब्जेक्ट भी आप नहीं पढ़ोगे। क्यों? क्योंकि आपने मैथ ही में तीन चार घंटे लगा दिए हैं, अब आपका पढ़ने का मन नहीं है, आप मूवी देखोगे, खेलोगे, बाहर जाओगे, घूमोगे। तो सबसे बेस्ट आइडिया ये है, थोड़ा थोड़ा दो चार क्वेश्चन मैथ निकाल लिए, बर्डन लग रहा है, बंद किया, करंट अफेयर देख लिया, रीजनिंग के कुछ चैप्टर्स यूट्यूब से देख के क्लियर करने की कोशिश करी, कुछ एंटोनिम्स सिनोनिम्स जो इंग्लिश के होते हैं वो देख लिए, पिछले साल के क्वेश्चन पेपर्स जिस चीज़ की आप तैयारी करें गूगल पे अपना टाइम दिया, पिछले साल के जितने भी पेपर्स हुए हैं उनको निकालने की कोशिश करी, उनका लेवल आपने निकाला, इंग्लिश के क्वेश्चन अलग लिख लिए, मैथ के अलग लिख लिए, लिख समझ रहे हो ना आप बात। तो इस तरह आपको करना है थोड़ा थोड़ा।
तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही मैं, मैंने आपको सबको बताना था। अगर आप लोग नए हो तो प्लीज़ यार मेरे चैनल को ज़रूर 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 सब्सक्राइब करें, क्योंकि बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें, बहुत अच्छी अच्छी बातें और गवर्नमेंट से रिलेटेड, railway से रिलेटेड, टी टी ई और जो A L P assistant loco pilot, उससे रिलेटेड मैं बहुत सारी नॉलेज इस चैनल्स पे रोज़ रेगुलरली मैं अपडेट करता रहता हूँ। तो प्लीज़ उस सब्सक्राइब वाले लाल वाले बटन को प्लीज़ क्लिक कर दीजिए ताकि आप मुझसे जुड़ सकें। और अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और मेरे जो पुराने दोस्त इसको देखें, प्लीज़ अनुरोध है यार, इसको ज़रूर शेयर कीजिए, बहुत आगे तक पहुंचाइए ताकि हमारा जो लेवल है वो बहुत बड़ा हो। क्योंकि देखा है मैंने यूट्यूब पे जितने ज़्यादा सब्सक्राइबर होते हैं, जो हम लोग सर्च करते हैं, अगर अगर सब्सक्राइबर ज़्यादा है तो ही हम मानते हैं कि वो चैनल अच्छा है। तो मैं सोचता हूँ कि मेरी जो नॉलेज है वो आप लोगों को बहुत ज़्यादा तक पहुँचे। तो प्लीज़ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। अगर कुछ क्वेश्चन हो, सुझाव हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। मेरा व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में है, मैं अपना व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ। कोई क्वेश्चन हो पर्सनली आप उस पर कीजिए। और अगर आपको ग्रुप में ऐड होना है तो आप अपना नंबर, नाम मेरे उस व्हाट्सएप नंबर पर सेंड कीजिए, मैं आपको ग्रुप में ऐड करूँगा, जो railway, इंडियन railway ग्रुप है मेरा उसमें। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।